महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा हो चुकी है। महाराष्ट्र में 20 नवंबर को एक ही चरण में मतदान होगा, जबकि झारखंड में दो चरणों में चुनाव संपन्न होंगे। झारखंड में पहला चरण 13 नवंबर को और दूसरा चरण 20 नवंबर को होगा। दोनों राज्यों के चुनाव परिणाम 23 नवंबर को एक साथ घोषित किए जाएंगे। झारखंड के कई जिले नक्सल प्रभावित हैं, जिसके चलते वहां सुरक्षा की चिंताओं को ध्यान में रखते हुए दो चरणों में चुनाव कराने का फैसला लिया गया है। यह एक महत्वपूर्ण कदम है, क्योंकि 2019 में झारखंड में पांच चरणों में मतदान कराया गया था। इस बार दो चरणों में चुनाव कराना प्रशासनिक दृष्टिकोण से एक बड़ा फैसला है। इन दोनों राज्यों के चुनावों के साथ साथ 13 नवंबर को वायनाड लोकसभा सीट और कई अन्य विधानसभा सीटों पर भी उपचुनाव होंगे। वायनाड सीट राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद खाली हुई थी। इसी तरह महाराष्ट्र के नांदेड़ लोकसभा सीट पर भी 20 नवंबर को उपचुनाव कराया जाएगा। इन उपचुनावों को विधानसभा चुनावों के साथ ही संपन्न किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में उपचुनाव की बात करें तो 10 विधानसभा सीटों पर मतदान की योजना थी, लेकिन अब 9 सीटों पर ही उपचुनाव होंगे। अयोध्या की मिल्कीपुर सीट पर उपचुनाव नहीं होगा, क्योंकि वहां का मामला अदालत में विचाराधीन है। बाकी 9 सीटों पर 13 नवंबर को मतदान होगा और परिणाम 23 नवंबर को घोषित किए जाएंगे। कुल सैंतालीस विधानसभा सीटों और वायनाड लोकसभा सीट पर 13 नवंबर को मतदान होगा। उत्तराखंड की केदारनाथ विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव 20 नवंबर को होगा। इन सभी चुनावों के नतीजे 23 नवंबर को घोषित होंगे, जिसमें महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनावों के साथ साथ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और अन्य राज्यों की उपचुनाव सीटों के परिणाम भी शामिल होंगे। ये चुनाव देश की राजनीतिक स्थिति पर व्यापक प्रभाव डाल सकते हैं।